तो यदि आप चाहते हैं कि आपके परिवार में कार्य हो, सब लोग आशीषित हों, आगे बढ़े, सफल हों, प्रतिष्ठित हों, और जीवन के हर एक क्षेत्र में वो आगे बढ़ते चले जाएं, लड़ाई झगड़े ना हो, शांति बनी रहे, तो आपको ये काम करना है।
हर एक जन प्रभु अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने आप के लिए प्रभु यीशु मसीह आशीष के वचनों को बोलने पाए।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer center में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि अपने परिवार के ऊपर, अपने बच्चों के ऊपर हमेशा बाइबल के आशीषित वचनों को कहें, उन वचनों को कहें जो परमेश्वर ने बाइबल में लिखे हुए हैं। क्योंकि जब आप अपने परिवार के ऊपर ब्लेसिंग्स को बोलेंगे, परमेश्वर के वचनों को प्रोक्लेम करेंगे, तो वो वचन आपके परिवार के सदस्यों के ऊपर, आपके बच्चों के ऊपर फलवंत होंगे, पूरे होने लगेंगे जब आप बोलना शुरू करेंगे, जब आप परमेश्वर के वचनों को अपने घर के लिए बोलना शुरू करेंगे। परंतु बहुत सारे भाई बहन हैं जो अपने घर के लिए, अपने परिवार वालों के लिए, सदस्यों के लिए, बच्चों के लिए ऐसी बातें बोलते हैं जिन्हें सुनकर आदमी निराश हो जाता है, जिन्हें सुनकर वे तनाव में चले जाते हैं, जिन्हें सुनकर उनके आपस में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। लेकिन आसाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि आप केवल और केवल परमेश्वर के द्वारा कहे गए वचनों को आप बोलना शुरू करें। जो परमेश्वर ने बाइबल में कहे हैं, जो अपने लोगों से परमेश्वर ने जो बातें कही हैं, उन बातों को आप कहना शुरू करें, दोबारा से कहना शुरू करें, सेम वचन को कहना शुरू करें। क्योंकि जब आप ऐसा करेंगे तो वो वचन आपके जीवन में पूरा होना शुरू हो जाएंगे, वो वचन आपके जीवन में पूरे होने लगेंगे। इसीलिए हम हमेशा कहते हैं कि अपने घर में बाइबल वचनों को लगाएं, उन आशीषित वचनों को लगाएं जो परमेश्वर के द्वारा कहे गए हैं। क्योंकि जब आप उन्हें पढ़ेंगे, जब आप उन्हें पढ़ेंगे तो वो वचन आपके जीवन में पूरा होंगे। उस उन वचनों को पढ़कर आपका विश्वास बढ़ेगा, और जब आपका विश्वास बढ़ेगा आपके परिवार में कार्य होगा। तो यदि आप चाहते हैं कि आपके परिवार में कार्य हो, सब लोग आशीषित हों, आगे बढ़े, सफल हों, प्रतिष्ठित हों, और जीवन के हर एक क्षेत्र में वो आगे बढ़ते चले जाएं, लड़ाई झगड़े ना हो, शांति बनी रहे, तो आपको ये काम करना है। आपको परमेश्वर के वचनों को बोलना है अपने परिवार के लिए। क्यों बोलना है? नीति वचन की किताब उसका 18 अध्याय और 21 पद हमें कुछ इस प्रकार से सिखाता है।
जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होता है, और जो उसे काम में लाना जानता है वह उसका फल भोगेगा। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि जीभ के वश में जीवन और मृत्यु दोनों हैं। यदि आप गलत बातों को अपने मुंह से निकालेंगे तो वो मृत्यु को लेकर के आएंगे, क्योंकि, क्योंकि जो कुछ आप बोल रहे हैं वो सृष्टि में आएगा।
कुछ समय बाद आप उस चीज को देखेंगे अपने जीवन में। तो यदि आप मृत्यु को बोल रहे हैं, आप गलत बातों को बोल रहे हैं, तो वैसा ही आपके जीवन में होगा। और जीवन भी इसी जीव में है। यदि आप जीवन की बातों को बोलेंगे, यदि आप आशीष की बातों को बोलेंगे, यदि आप परमेश्वर के वचनों को ही रिपीट करेंगे, तो वो वचन आपके जीवन में पूरे होंगे, क्योंकि जीव के वश में जीवन है। यदि आप उससे जीवन बोलेंगे तो जीवन पैदा होगा, यदि आप उससे मृत्यु बोलेंगे तो मृत्यु पैदा होगी, यदि आप उससे अशांति बोलेंगे तो अशांति ही होगी, यदि आप उससे शांति बोलेंगे तो शांति ही होगी। आपके जीभ में सामर्थ्य है, आपके मुंह में सामर्थ्य है, क्योंकि आप परमेश्वर पिता की संतान हैं। और आप जानते हैं परमेश्वर ने जब सृष्टि का निर्माण किया तो परमेश्वर ने बोल के किया, शब्दों के द्वारा किया, और जैसे जैसे परमेश्वर ने कहा वैसा वैसा होता चला गया। आज भी जब आप या फिर कोई परमेश्वर का सेवक कहता है कि यीशु के नाम से बीमारियां चले जाओ, तो वो बीमारियां चली जाती हैं। दुष्ट आत्माएं निकल जाओ तो वो दुष्ट आत्माएं निकल जाती हैं। क्यों? क्योंकि हमारे मुंह में सामर्थ्य है, हमारे जीभ में सामर्थ्य है। और जब आप परमेश्वर के वचन को प्रोक्लेम करते हैं तो वो वचन जीवित हो जाते हैं, वो वचन काम करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि बाइबल कहती है कि परमेश्वर के द्वारा कहे गए वचन अपना काम करते हैं, वो खाली नहीं होते, वो अपना काम करते हैं। तो इसलिए आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए हमेशा अच्छे शब्दों का यूज करें, अच्छे वाक्यों का यूज करें, अच्छे वचनों का यूज करें। अपने घर में वचनों को लगा दे, आपके बच्चे उन वचनों को पढ़ें, आपकी पत्नी, आपका पति, रिश्तेदार उन वचनों को पढ़ें, ताकि उन्हें पढ़कर वे भी आशीषित हों और आपका परिवार भी आशीषित हो। परमेश्वर ने आपके मुंह में सामर्थ्य दी है। इफिसियों किताब उसका 4 अध्याय 29 पद कहता है कि कोई भी गंदी बात तुम्हारे मुंह से न निकले, कोई भी गंदी बात तुम्हारे मुंह से न निकले, बल्कि क्या निकले? केवल आशीषों के वचन, दूसरों के लिए हो, अपने लिए हो, अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, आशीष के वचन जो परमेश्वर ने बाइबल में कहे हैं, उन वचनों को आप बोलना शुरू करें। जब आप बोलेंगे वो सृष्टि में आएंगे, वो आपके जीवन में पूरा होंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे। आमीन।
सबको जय मसीह की। मेरा नाम सिमरन है, मैं दिल्ली से हूँ। मेरी गवाही ये है, जब मैं प्रेग्नेंट थी तब बहुत सी दिक्कतें बताई थी डॉक्टर ने। मैंने अ, मैंने ब्रदर pk masih और सिस्टर Amrita masih जी को प्रार्थना का विषय दिया। उन्होंने मेरे लिए प्रार्थना करी और मेरी नॉर्मल डिलीवरी हुई। मेरी डिलीवरी आठवें महीने में ही हो गई थी। तो डॉक्टर ने बोला था कि बच्चे के लंग्स, लंग्स नहीं बने हैं, लेकिन हमने यहोवा पर भरोसा रखा और मैंने और, और मैंने यहोवा पर भरोसा रखा और मैं और मेरी बेटी बिल्कुल ठीक है। सारी महिमा यीशु मसीह को मिले। और मैं पास्टर पी के pk masih और सिस्टर Amrita masih का भी धन्यवाद देती हूँ और उनकी टीम का भी जिन्होंने हमारे लिए प्रार्थना करी। और ये सारी महिमा यीशु मसीह के नाम को देती हूँ। आपका यीशु मसीह का धन्यवाद करती हूँ। सबको जय मसीह की।
सो हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर से पल के लिए। मैं आशा करती हूँ बड़े ध्यान से आपने प्रभु के वचन को सुना है और परमेश्वर अपने वचन से आपको आशीष दे रहे हैं। इस बात के लिए प्रभु का हम धन्यवाद देते हैं। सो आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर समय के लिए। पिता हम आपका आदर और सम्मान करते हैं, आपके नाम की जय जयकार करते हैं पिता। धन्यवाद करते हैं इस शाम के समय प्रभु तूने हर एक के मन को तैयार किया प्रभु, हर एक को रेडी किया परमेश्वर फेलोशिप करने के लिए, आपसे संगति करने के लिए, आपसे बातचीत करने के लिए, आपके वचनों को सुनने के लिए प्रभु देश विदेशों से अपने बेटे बेटियों को, उनके परिवार, उनके बच्चों को तैयार किया परमेश्वर कि वो संगति के भागी बन जाए पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ परमेश्वर, हर एक जन प्रभु तुझसे प्यार करता है प्रभु जी, और सच में प्रभु जी वो प्यार इसलिए प्रभु क्योंकि सबसे पहले आपने हम सबसे प्यार किया, हमें अपना बेटा बेटी बनाया और हम सबको अपना राज्य दिया है पिता। और आज हम उस राज्य में हैं मेरे खुदा और चल फिर रहे हैं पिता। प्रभु तेरे आने के लिए प्रभु हम सब तैयार किए जा रहे हैं परमेश्वर। इस बात के लिए धन्यवाद करते पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा का होली स्पिरिट, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ कि आप इस समय मौजूद हैं हमारे साथ में। आज जितने भी भाई बहन प्रभु समस्याओं में, परेशानियों में, दुख में, तनाव में और बहुत से बुरे हालात में हैं प्रभु, तो आज की शाम में मेरे प्रभु यीशु उनके जीवन में आप कार्य करें। यीशु मसीह नासरी के नाम से उन हालातों को आप बदले प्रभु, और इस समय वो छुटकारा पाए प्रभु यीशु के नाम से। प्यारे परमेश्वर, आज दिन भर आपने संभाला, सुरक्षित रखा, अपने लोगों की सहायता मदद किया, अपने फेवर को दिया, अपने सपोर्ट को दिया, आपने प्रोटेक्शन को दिया, बहुत से लोगों के कामों को आज आपने बनाया, हर एक के साथ में आप रहे प्रभु, आपने इनके आंसुओं को पोंछा प्रभु, अपने आनंद से भरा, अपनी शांति से भरा। इस बात के लिए खुदा हर एक हृदय धन्यवाद से भरा है प्रभु। और पिता विशेष रूप से आज के वचन के लिए धन्यवादित है प्रभु कि आपने अपने वचन से बात की। आपका वचन पावरफुल है, आपका वचन अद्भुत है, आपका वचन प्रभु हमें हर दिन बदलता है, हर दिन हमें हमारी सहायता करता है प्रभु। हम तेरा धन्यवाद करते हैं। प्यारे प्रभु यीशु मसीह, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, हर एक भाई बहन ने प्रभु जब ये वचन सुना है तो प्रभु होने दीजिए प्रभु जी वो अपने जीभ को अपने वश में करने पाए पिता। प्रभु अपनी जुबान से उस बात को बोलने पाए प्रभु जो आशीष है मेरे खुदा, जो सफलता है प्रभु, जो चंगाई है पिता परमेश्वर, क्योंकि प्रभु जीवन और मृत्यु प्रभु हमारी जीभ में प्रभु तूने दिया है परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ प्यारे प्रभु यीशु मसीह, क्योंकि आपका वचन कहता है मैं तुम्हारे मुंह के फलों को सृष्टि पर लेकर आऊंगा। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी, आज हर एक जन प्रभु अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने आप के लिए प्रभु यीशु मसीह आशीष के वचनों को बोलने पाए, अपने बच्चों के लिए आशीष बोलने पाए। कभी भी प्रभु गलत बातें प्रभु ये अपने लिए, अपने परिवार के लिए ना बोले। प्रभु आप इनको इनकी जीभ पर कंट्रोल दे प्रभु। होने दीजिए जब भी इनके मुंह से कोई बात निकले प्रभु इनकी बातें अनुग्रह से भरी हो प्रभु, तेरे वचनों से भरी हो पिता, और परमेश्वर हर एक कोई अपने जीवन से आशीष दे सके पिता। यदि आज प्रभु इन्हें अपने मुंह पर कंट्रोल नहीं है प्रभु, इनके मुंह से गलत गलत बातें अपने लिए, अपने परिवार, अपने बच्चों के लिए निकलती हैं, तो प्रभु आज इन बातों में आप इन्हें कंट्रोल दे मेरे प्रभु, ताकि परमेश्वर प्रभु ये अपने बच्चों के लिए अच्छा बोल सके पिता। होने दीजिए परमेश्वर प्रभु जी कि आज प्रभु यीशु मसीह हर एक के प्रभु बोलने के तरीके को आप बदलें, उनके हृदय को आप बदलें प्रभु। जब वो हर दिन तेरे वचनों पर मनन करते हैं, उन वचनों को वो अपने मुंह से कहने पाए और प्रभु तेरे वचन पर अध्ययन करने पाए प्यारे खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर, इस समय प्रभु जितने लोग समस्या में हैं, तनाव में हैं मेरे प्रभु यीशु मसीह, हर एक तनाव को आप उनके जीवन से दूर करें। विशेषकर प्रभु जो भी, अ, पारिवारिक समस्या है, घरेलू मुद्दे हैं प्रभु यीशु नासरी, आप उन बातों को सुलझाने में उनकी मदद सहायता करें। परमेश्वर हर एक के आत्मिक जीवन को आप बढ़ाएं मेरे खुदावंद प्रभु। हर दिन प्रभु तेरे लोग संगति में, वचन में, प्रार्थना में, फेलोशिप में बने रहे प्रभु, ताकि वो उन्नति करते चले जाएं, आत्मा में बढ़ते चले जाएं मेरे प्रभु यीशु। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, यदि आज कोई भी नशे में है, बुरी एडिक्शन में फंसे हैं प्रभु यीशु, उनके छुटकारे के लिए यीशु आपसे दुआ करते इसी वक्त वो एडिक्शन, वो नशे की बुरी लत इनको छोड़कर चली जाए, इनके बच्चों को छोड़कर चली जाए प्रभु। धन्यवाद प्यारे प्रभु जी। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, जितने लोग अपने स्वास्थ्य को लेकर, अपनी बीमारी को लेकर, अपने चंगाई को लेकर परेशान है प्रभु, तेरा वचन उनसे कहता है परमेश्वर पिता कि मैंने निश्चय तुम्हारे रोगों को सह लिया और तुम्हारे दुखों को उठा लिया है प्रभु। धन्यवाद, आज एक एक व्यक्ति के रोगों को आपने अपने ऊपर लिया है, आपने उनके दुख दर्द, उनकी तकलीफ को अपने ऊपर लिया है प्रभु। इस वचन पर विश्वास करने में उनकी सहायता करें और परमेश्वर प्रभु उनकी शारीरिक चंगाई को आप उन्हें दे, आत्मिक चंगाई और मानसिक चंगा-, चंगाई को आप उन्हें दे मेरे खुदा। धन्यवाद करते हैं, हर एक बीमारी यीशु के नाम से चली जाए, हर एक दर्द यीशु के नाम से चला जाए, सर से लेकर पैरों तक ये चंगे हो जाएं यीशु मसीह, हर एक घाव यीशु के नाम से अ, प्रभु ठीक हो जाए। धन्यवाद प्रभु, इनकी हड्डी हड्डी मांस को आप चंगा करें, इनके इंटरनल ऑर्गन्स को आप चंगा करें, इनके हार्ट को हील करें, इनके लंग्स को, इन, इनके पैनक्रियाज को, इनके इंटेस्टाइन को प्रभु, इनकी किडनीज को परमेश्वर, इनके स्टमक को परमेश्वर आप चंगा करें प्रभु, आप इनकी हड्डी को चंगा करें परमेश्वर पिता। आज शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी से लोग परेशान है खुदा, उन्हें आप छुटकारा दे। सर्दी जुकाम, बुखार, बॉडी पेन से छुटकारा दीजिए प्रभु जी। खुदावंद मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी, जिन्हें हार्ट की प्रॉब्लम है प्रभु उनके हार्ट को आप छू ले मेरे खुदा। प्रभु जिनके पैरालाइज हुआ है प्रभु उन्हें पैरालाइज की इस बीमारी से छुटकारा दे, पाइल्स की बीमारी से छुटकारा दे पिता। प्रभु जिनके गर्दन की हड्डी में प्रॉब्लम है परमेश्वर प्रभु, प्रभु यीशु के नाम से वो दर्द वो तकलीफ दूर हो जाए यीशु के नाम से। जिनके बॉडी में सॉइलिंग है प्रभु, आंतों में सूजन है, आंतों में इन्फेक्शन है, यीशु के नाम से प्रभु वो चंगे होने पाए। कोई भी गांठें प्रभु शरीर में है, यीशु के नाम से वो गांठें नष्ट होने पाए। प्रभु जिन्हें फिट्स पड़ते प्रभु, दौरे पड़ते परमेश्वर यीशु के नाम से दौरे पड़ना बंद हो जाए, मिर्गी की बीमारी नष्ट हो जाए, प्रभु एड्स की बीमारी नष्ट होने पाए। प्रभु यीशु धन्यवाद करते पिता, आपने छुआ और चंगा किया। धन्यवाद प्रभु, आपने चंगा किया परमेश्वर प्रभु जी। इनके घावों को, इनकी हड्डी को, इनके मांस को, इनके नसों को तूने चंगा किया प्रभु। यदि ब्लड से रिलेटेड कोई भी बीमारी प्रभु यीशु के नाम से दूर होने पाए प्रभु, हर प्रकार की एलर्जी यीशु के नाम से नष्ट होने पाए। Thank you father. आज रात में परमेश्वर जितनों ने आपके सम्मुख अपनी विनतियों को रखा है प्रभु, उन्होंने अपने बच्चों के जीवन के हालातों को रखा है, अपने हालातों को रखा है, अपने प्रभु उनके पास जॉब नहीं है, उनका बिजनेस सही नहीं चल रहा, आज वो कर्जे में है, बहुत सी ऐसी समस्याएं हैं प्रभु जिससे आपके लोग जूझ रहे हैं पिता। होने दीजिए प्रभु उन परिस्थिति के विरोध में परमेश्वर आपके वचन को अपने मुंह से कहने पाए प्रभु, ये अपने लिए सफलता को कहने पाए, अपने लिए चंगाई को कहने पाए, अपने लिए प्रभु ऊंचा उठने के लिए, अपने आगे बढ़ने के लिए, बच्चों के अच्छे भविष्य के लिए प्रभु ये बोलने पाए और इनके जीवन में ऐसा ही होने पाए पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ जितनों ने हमारे साथ मिलकर प्रार्थना की और प्रभु यूट्यूब कमेंट्स में प्रभु अपनी विनतियों को भेजा। मैं धन्यवाद देती हूँ प्रभु कि आप उनकी सुधि लें और उनके जीवन में कार्य करें। धन्यवाद देते हैं प्रभु यीशु। आज रात में अच्छी नींद से आप सुलाएं। बहुत से लोग हैं प्रभु जो चिंता और डर के मारे प्रभु जी बुरे सपनों के कारण प्रभु सो नहीं पाते हैं। कई लोग प्रभु यीशु मसीह दवाइयां लेकर सोते प्रभु, तो आज इन बातों से छुटकारा दे और ये अच्छे से सोने पाए। कल का दिन तेरे साथ में देखे, तेरी महिमा को करे। जिन्होंने आपके राज्य में बोया है प्रभु उन्हें प्रॉस्पर करे, फलवंत करे, उनके पास हर एक भली वस्तु होने पाए। और जितने लोग हमारे साथ सेवा कार्यों में शामिल हो रहे हैं प्रभु जी, उन्हें भी आप आशीष दे। धन्यवाद के साथ प्रभु इस प्रार्थना को यीशु के नाम से मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।